नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे करेले कैसे बनाएँ कि बच्चे भी मांग मांग के खाएँ, क्योंकि करेला हर किसी को नहीं पसंद है। और इस तरीके से आज हम आपको बताएँगे कि सभी लोग बड़े चाव से खाएँगे। तो ये करेले को मैंने धुल करके, साफ़ करके रख लिया है एक बाउल में और अब मैं आगे का प्रोसेस दिखाती हूँ। तो ये करेला जो छिलका था वो मैं छील रही हूँ। छिलका छीलने से जो है बहुत बढ़िया लगता है दिखने में और ये छिलके को हम वेस्ट नहीं जाने देंगे। इसको आगे क्या करेंगे ये आप ज़रूर देखिएगा, फेंकना नहीं है इसको। सारे करेले मैं एक एक करके छील ले रही हूँ और इतना भी मत छीलिए कि उसका गूदा ही निकल जाए, बस हल्का हल्का ऊपर का धारी निकालना है। ये देखिए पूरा करेला छील के तैयार है। ये एक पाव करेला है क्वांटिटी में। अब इसको चीर करके इसका अंदर का जो बीज है वो हम निकालेंगे सारा धीरे धीरे। अब थोड़ा निकाल, कच्चे करेले को चीर के बीज निकालने में थोड़ा दिक्कत होती है, लेकिन फिर भी जो बीज पका हुआ रहता है उसको हम फेंक देंगे और जो सॉफ्ट बीज होता है उसको हम रख लेंगे। तो ये हम सारे करेले अभी आपको दिखाएँगे कि वो बीज हम कौन सा फेंकना है मुझे। सारा करेला मैं ऐसे करके धीरे धीरे सारा बीज निकाल ले रही हूँ। आप भी अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि और बच्चों से भी बताइएगा कि ये करेला कड़वा नहीं है और बच्चे खाएँगे, ये दवाई का काम करता है, बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये सारा करेले का बीज निकाल के तैयार कर लिया है और उधर पका हुआ बीज अलग रख दिया है कटोरे में। ये जो मैं छिलका छीली थी करेले का, तो इसको छोटा छोटा काट लेना है और इसमें नमक मिला करके थोड़ी आधे घंटे के लिए रख देना है करेले में और छिलके में, दोनों चीज़ में। ये करेले मैंने नमक लगा के रख दिया है। अब ये देखिए आधे घंटे बाद देखा तो ये निचोड़ रहे हैं करेला, तो ये ये जो कड़वापन होता है ना, ये निकलता है। ये पानी जो निकल रहा है, तो जो जैसे करेला कड़वा नहीं लगता है कोई कोई खाने में, तो ये जो पानी के ज़रिए नमक मिला के रखते हैं तो वो सारा कड़वा वाला निकल जाता है उसका। अब ये एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म करने के लिए रखा था, उस पर स्टैंड रख दिया है। स्टैंड के ऊपर मैंने करेले रख दिए हैं। पानी में डाल के बॉयल नहीं करना है, नहीं तो इसके अंदर पानी भर जाता है, फिर निचोड़ने में दिक्कत होती है। अभी ऐसे करके अब इसको ढक देंगे आधे घंटे के लिए। आराम से धीमी आंच पे पकता रहेगा, पक जाएगा। अब वो जो मैंने मिला करके छिलके में नमक रखा था उसको निचोड़ लिया है, इसका भी कड़वापन हट गया है और वो तैयार है। अब देखिए करेला भाप में पक के तैयार है, पानी में बॉयल नहीं किया है, भाप में पका हुआ करेला है। और ये तीन प्याज लिया है मैंने, इतना लहसुन और एक आम लिया था, इसको मैंने कद्दूकस करके रख लिया है। अब मसाले कैसे तैयार करने हैं वो भी हम आपको दिखाएँगे। करेला भी पूरा रेडी है भाप में पकने के बाद में।
ये मसाला इसमें कलौंजी है थोड़ी सी, अजवाइन है, सौंफ है और धनिया हमारे पास पीसी रखी है, वही डालेंगे। उसको भून करके पीस लिया है। पीसने के बाद में पीसता हुआ मैंने क्लिप नहीं बनाया था वीडियो तो वो मिस हो गई है। अब इसमें कढ़ाई में तेल डाल दिया है थोड़ा सा। अब इसमें देखिए हम क्या क्या डालेंगे। तेल हल्का सा गरम हो जाए, इसमें जीरा डाला है थोड़ा। जीरा डालने के बाद में हम लहसुन डालेंगे इसमें। और ये छिलका जो करेले का था वो डाल दिया है। लहसुन और छिलका एक ही साथ डाला था मैंने। अब ये पक रहा है धीरे धीरे। अब इसमें प्याज और वो आम घिसा ये आपको जो दिख रहा है ये बीज है उसका, करेले का। ये करेले का बीज मैंने डाला है इसमें। अब प्याज डाल रहे हैं, कद्दूकस किया हुआ, पीसना नहीं है इसको, पीसने से बहुत ग्रेवी पतली हो जाती है। ये प्याज डाल दिया है, इसके बाद आम डालेंगे। सारा धीमे धीमे मसाला, ये मसाला है करेले का, इसको तैयार कर लेंगे। जब ये धीमे धीमे पकने लगेगा, हल्का सा नमक डालने के बाद में बस इसको चलाते जाएँगे धीमे धीमे। अब इसमें नमक ऐड करेंगे। देख रहे हैं अपने आप से गलने लगा है धीरे धीरे। गैस का फ्लेम लो है, इतना आप ध्यान रखिएगा, तेज़ नहीं करना है, नहीं तो कढ़ाई में चिपकने लगता है है ना। और जब मसाला चिपक जाता है तो फिर वो जलने लगता है। तो ये मसाला इसमें जो मैंने बनाया, तैयार किया था, वो भून के डाल दिया है पीस करके। और ये हल्दी डाली है, धनिया डाला है, ये थोड़ा सा मिर्च डाला है इसमें मैंने, थोड़ा सा गरम मसाला चुटकी भर डाल दिया है। अब इसको धीरे धीरे चलाते जाएँगे। ये हमारा मसाला धीमे धीमे पकने के बाद रेडी हो जाएगा। देखते रहिएगा, स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको नहीं समझ में आएगा। फिर बनाएँगे तो कहेंगे आपने बताया था लेकिन वैसा नहीं बना। मेरे घर में तो बहुत ही पसंद आता है। ये नमक ऐड कर दिया है इसमें। हल्का सा नमक पहले डाला था जो कि प्याज और आम गल जाए, और उसके बाद अब ये नमक फिर ऐड किया है। थोड़ी हल्दी कम थी तो थोड़ा डाल दिया। तो ये जो है आप धीमे धीमे चलाते जाइए, मसाला आपका रेडी होता जाएगा। जब ये तेल छोड़ने लगे मसाला तो समझ लीजिए पक के तैयार है। प्लीज़ हमारे चैनल को आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। ये हमारा मसाला रेडी है, थोड़ा गर्म है इसलिए इसको चाकू से छू रहे हैं। ये भाप में पका हुआ करेला रेडी है। अब इसको कैसे भरेंगे और कैसे पकाएंगे ये भी प्रोसेस आप देखिए।
ये करेले में हम जितना आ जाएगा उतना भरना है हमको एक एक करके। ये देखिए इतना खुला रहेगा। इसको हम किसी चीज़ से बांधेंगे नहीं, ना धागे से ना किसी चीज़ से। आप देखिएगा हम इसको कैसे पकाते हैं। करेला बनाने में टाइम तो लगता है, लेकिन जब आप बना के रेडी करते हैं तब दो तीन दिन के लिए आपका वो करेला चल जाता है। ये हमने कढ़ाई में तेल फिर से डाल दिया है गरम होने के लिए। तेल गरम हो जाएगा तब हम इसमें एक एक करके सारा करेला रख देंगे धीमे से। ये देखिए रख दिया है, करेला पकने लगा है और इसका खुला हुआ जो रहता है पार्ट वो हम ऊपर रखेंगे ताकि मसाला न गिरे। जब धीरे से मसाला इसमें सेट हो जाएगा तब हम इसको पलट देंगे और पलटने के बाद फिर धीमी ही आंच पे पकाएंगे, क्योंकि बॉइल्ड किया हुआ वो है करेला है, मसाला भी पका ही है, बस स्वाद और टेस्ट के लिए इसको फिर से पकाना रहता है। साथ में दाल भी बन रही है क्योंकि करेला और दाल का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा रहता है। ये देखिए ये करेला हम पलट रहे हैं धीरे धीरे। देखिए ये कितना सुंदर सा पक के तैयार है। अभी एक इसको ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। ये देखिए पंद्रह बीस मिनट बाद मैंने इसको खोला है, फिर से एक बार पलट दिया है। इसका कलर देखिए कितना सुंदर सा प्यारा सा आ गया है और ये चाकू घुस जा रहा है इसमें, इसका मतलब ये हमारा करेला बन के तैयार है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और खा के बताइए, कमेंट कीजिए कैसा टेस्ट है। धन्यवाद।